वन टू अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नवीद चौधरी है। आज बात करते हैं OctaFX के ऊपर कि इसको ज्वाइन करना चाहिए या जिन लोगों ने इसको ज्वाइन किया हुआ है उनको छोड़ देना चाहिए, या जिनका डिपॉजिट और विड्रॉल का इशू आ रहा है किन लोगों को आ रहा है, ठीक है। सबसे पहले तो मैं आपको अपनी ट्रांजैक्शंस यानी अपना डिपॉजिट, अपना विड्रॉल, तमाम ट्रांजैक्शंस आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तकरीबन जितनी भी मुझसे हो सकी मैं दिखाऊंगा। मैं तो इसको तकरीबन तकरीबन चार या पांच साल से, I think पांच साल से इसको मैं यूज कर रहा हूँ, ठीक है। और पांच साल से इसको मैं यूज कर रहा हूँ। उसके बाद तकरीबन दो या दो या ढाई साल हो गया मुझे एक्सीनेंस को यूज करते हुए, मैं दोनों को ही यूज कर रहा हूँ। और मैंने आपको जो टेलीग्राम ग्रुप में है उनको मैं एक लिंक शेयर करता हूँ जहां पर मैंने पूरी डिटेल लिखी हुई है कि मैं अभी ओक्टा को क्यों नहीं छोड़ रहा। उस वो उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि देखें ये ऑनलाइन काम है, ठीक है। सारी की सारी इन्वेस्टमेंट जो है आपको एक ही प्लेटफॉर्म के ऊपर नहीं कर देनी चाहिए, ठीक है। सारा का सारा वहां पर नहीं कर देना चाहिए क्योंकि ऑनलाइन काम है, कुछ भी हो सकता है। तो ये तो नहीं होगा ना कि जब कुछ हो तो आपका सारा का सारा पैसा डूब जाए, तो बेहतर है आप डिवाइड करके रखें। इस वजह से मैं अभी फिलहाल ओक्टा को नहीं छोड़ रहा, लेकिन मुझे इसमें कोई खास प्रॉब्लम भी नहीं है, यानी डिपॉजिट विड्रॉल में कोई इशू नहीं आ रहा। अभी मैं आपको सारी की सारी ट्रांजेक्शन दिखाता हूं, आप देख सकते हैं, ठीक है। वो देखते हैं और उसके बाद वापस आते हैं, बात करेंगे कि इसको ओक्टा को अभी क्यों नहीं ज्वाइन करना, और अगर जो पहले से ज्वाइन है, जो पहले से सेट है यहाँ पर, उनको मैं एक मशवरा दूंगा, वो भी मैं आपको आगे चल के बताऊंगा, ठीक है। क्योंकि मुझे काफ़ी YouTube वीडियो के कमेंट्स में, व्हाट्सएप पे लोग पूछते हैं कि भाई इसका क्या होगा, या जो लोग न्यू ज्वाइन करना चाहते हैं वो पूछते हैं कि करना चाहिए नहीं करना चाहिए। इसलिए भाई साहब ये वीडियो आप देख लेना, और बाकी भी जो भी ओक्टा के हवाले से वीडियोज हैं YouTube पर वो भी देख लेना, ताकि आपके नॉलेज में काफ़ी इसके ऊपर आपको पता चल जाए, ठीक है। सबसे पहले तो मैं आपको आप ये वीडियो देखें, ठीक है, जो मेरी ट्रांजेक्शन वीडियो है जहां पर मैंने डिपॉजिट विड्रॉल, यानी बताना आपको ये चाहता हूं कि मुझे किसी किस्म का इशू नहीं आ रहा, लेकिन आपको क्यों आ रहा है ये भी मैं आपको बताऊंगा। पहले आप ये वीडियो देख लें। अच्छा जी, सबसे पहले तो मैं आपको अपना विड्रॉवल, अपना डिपॉजिट, सबसे पहले मैं आपको वो दिखाने लगा हूं कि मैं यहां से डिपॉजिट विड्रॉल करता रहता हूं, मुझे किसी भी किस्म की कोई भी इशू नहीं आता, ठीक है। इशू किसको आता है वो अभी मैं आपको बताता हूं, लेकिन सबसे पहले आपने ये देख लेना है मेरी आ, हाँ यहाँ पर अमाउंट मैंने हाइड रखी हुई है क्योंकि ये मेरी अपनी पर्सनल मतलब के है, लेकिन असल चीज़ आपने ये देखना है कि हमें डिपॉजिट और विड्रॉल में इश्यू आता है तो क्यों आता है और मुझे इश्यू क्यों नहीं आ रहा, ठीक है। ये मैं आपको बताऊंगा, जो कि मैं आपको पहले भी वीडियोस में, दो तीन वीडियोस में बता चुका हूँ। कुछ आ, काफ़ी मैसेजेस आ रहे थे कि हमें क्या करना चाहिए अब बैंक के थ्रू जिन्होंने डिपॉजिट किया हुआ है, जिन्होंने चलें सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं, उसके बाद ये बात करते हैं, इसका मैं आपको हल बताऊंगा, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं ये मेरा अकाउंट है, ठीक है, ट्रांजैक्शन हिस्ट्री सबसे ऊपर लिखा हुआ है, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं विड्रॉवल, विड्रॉवल लिखा हुआ है। मैंने अमाउंट को हाइड किया हुआ है अपनी पर्सनल, आप समझ लें कि इस वजह से मैं यानी अमाउंट नहीं दिखाना चाहता कितनी मैंने डिपॉजिट की, कितनी मैंने यहाँ पर विड्रॉल की, ठीक है। बस आपने ये चीज़ों को समझना। ये देखें आपके सामने मैं क्लिक भी कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर status, request ID, account, payment method, payments create, ये सारा कुछ आपको नजर आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं विड्रॉल, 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 यहाँ पर डिपॉजिट की भी ऑप्शन आपको नजर आ रही होगी, ये देखें आपके सामने है, ठीक है। ये देखें उसके ऊपर मैं क्लिक भी कर रहा हूँ, ठीक है। और उसके बाद फिर विड्रॉल, फिर deposit, withdrawal, deposit, withdrawal, deposit आपके सामने है। ये मैं करता जा रहा हूँ, करता जा रहा हूँ, आपके सामने है, बिल्कुल आप देख सकते हैं इसको, ठीक है। यानी बताने का मकसद आपको ये है कि ओक्टा में किसी भी तरह से कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, लेकिन जिनको आ रही है वो मैं अभी नेक्स्ट आपको बताता हूँ, ठीक है। ये देखें सबसे पहले, और आपको ये भी मैं बताऊंगा मेरा एक्सनेस में भी अकाउंट है और मेरा OctaFX में भी है, दोनों में अकाउंट रखना मेरा मतलब कि है, क्योंकि मैं एक ही अकाउंट में सारी इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता, ठीक है। एक यानी एक्सीनेस में या ओक्टा में एक ही ब्रोकर में नहीं कर सकता, क्योंकि ऑनलाइन काम है, आप समझें कुछ भी हो सकता है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, क्योंकि ऑनलाइन काम है। तो इस वजह से अगर एक अकाउंट के साथ प्रॉब्लम आती है तो दूसरा हमारे पास सेफ रहे, तो ये एक सेंस के थ्रू रखा हुआ है मैंने। अच्छा, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मजीद आप देखें विड्रॉल, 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 और ये नीचे डिपॉजिट, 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 ये देख सकते देख सकते हैं, ठीक है। मैं डिपॉजिट विड्रॉल यहाँ से करता रहता हूँ, ठीक है। मैं कहीं भी क्लिक कर सकता हूँ उसके ऊपर, ये देखें सब सबकी डिटेल्स ओपन हो जाती हैं, ठीक है। तो ये आपके सामने है। बताने का मकसद आपको सिर्फ एक ही है कि यहाँ पर डिपॉजिट, विड्रॉल सब कुछ जो है वो हम इजीली कर सकते हैं। प्रॉब्लम आ रही है, ऐसा नहीं है कि प्रॉब्लम नहीं आ रही, लेकिन ये मैं अभी आपको बता। अच्छा जी, वीडियो आपने देख ली, ठीक है, सारी की सारी आपने वीडियो देखी, मेरे विड्रॉल, मेरे वो जो है क्या कहते हैं उसको, डिपॉजिट, हर चीज है मैंने आपको मतलब कि दिखाया कि ये देखो स्टेप बाय स्टेप मैंने सारा इसमें करता रहता हूँ, डिपॉजिट, विड्रॉल हर चीज करता रहता हूँ, ठीक है, OctaFX में। अब प्रॉब्लम क्या आ रही है, किन को आ रही है, देखिए सबसे पहले तो मैं उनके लिए बता दूं जो न्यू लोग ज्वाइन होना चाहते हैं, ठीक है। मैं आपने देखा होगा मैं टेलीग्राम में इसका लिंक शेयर नहीं करता, हालांकि मैं कर सकता हूं, मेरे ऑलरेडी यहाँ पर कितने I think बहुत ज्यादा मेंबर्स हैं, ठीक है, लेकिन मैं नहीं चाहता कि बाकी लोग या इसको ज्वाइन करें, वो इसलिए ना तो इसमें एम टी फोर है, ना ही इसमें एम टी फाइव की सर्विस है, ठीक है। पूछें तो कहते हैं हम कोशिश कर रहे हैं, नेक्स्ट कुछ अरसे तक हो जाएगा, ये हो जाएगा, लेकिन नहीं हुआ। ये तकरीबन दो तीन महीने से ज्यादा हो गया इन्होंने ये बंद किया हुआ, ठीक है। अगर आप इनकी ऐप काफी अच्छी है, अब इनकी ऐप जो है वो काफी अच्छी है ट्रेडिंग के हवाले से, पहले वाली की निस्बत ये अपडेट इन्होंने की हुई है, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि आप उसको यूज कर रहे होते हैं अब दोबारा से उसको आप वीपीएन यूज करते हैं तब भी वो ओपन नहीं होती। अगर आप जाहिर सी बात आप पाकिस्तान में है तो टेलीग्राम आपको ओपन करना किसी किसी ना किसी वजह से, मेरा ग्रुप है टेलीग्राम में, दो ग्रुप है मेरे, एक वीआईपी और एक फ्री जो है, ठीक है, तो दोनों को मैं ओपन करता हूं। वापस जब आता हूं इसकी इनकी ऐप पर तो इनकी ऐप ओपन ही नहीं होती क्योंकि वीपीएन वीपीएन को फिर क्लोज करो फिर टेलीग्राम ओपन नहीं होता, तो इस वजह से ये प्रॉब्लम आ रही होती है। दूसरा, अगर वीपीएन नहीं भी है, बाज़ औक़ात इस तरह होता है कि हम इसको ओपन करते हैं ओपन ही नहीं होती, फिर इसको रीस्टार्ट मारना पड़ता है फोन को या किसको। लेकिन इस वजह से मुझे इस मैं ये चाहता हूं कि जो न्यू आने वाले लोग हैं वो अब क्या करें, वो मतलब कि एक्सीनेंस या कोई और ब्रोकर जो भी आपको बेहतर लगता है, जिस, जिसमें M T four, M T five, जो लोग M T four, M T five में ट्रेडिंग के हवाले से सेट हो चुके हुए हैं उनका कहीं मतलब के माइंड होता ही नहीं है, मतलब उनका किसी ऐप वगैरह या कोई और चीज से ट्रेडिंग करने का मतलब मुझे नहीं लगता वो कर पाते हैं सही तरह से, ठीक है। मैं खुद भी नहीं कर पाता, मैं उसी वक्त इसको ओक्टा की ऐप को ऑन करता हूं जब मैंने बाय या सेल करना होता है। सारी एनालिसिस जो है मैं एम टी फोर पर ही करता हूं, ठीक है। तो अब ये है कि न्यू लोगों को आप बता दूं कि आप बेहतर है इसमें ना करें, ठीक है। अगर आपने करना है, अगर आपने करना ही OctaFx में है या ओक्टा में करना है, ठीक है, तो आपने क्या करना है, ठीक है, आपने फिर बैंक से देखें, एक तो पहली आपने ये चीज समझ आनी है कि आपको M T four, M T five की सर्विस नहीं मिलेगी। दूसरा, अगर आपने करना है तो बैंक से, बैंकिंग चैनल से कभी भी यहां पर डिपॉजिट या विड्रॉल मत करें। जाहिर सी बात है जिससे डिपॉजिट करेंगे उसी से विड्रॉल कर सकते हैं आप। आप परफेक्ट मनी में कर लें, आप स्क्रील में कर लें, आप क्रिप्टो में कर लें, कोई भी उसका ई वॉलेट जो है उसमें कर लें, ठीक है। बहुत जल्दी विड्रॉल, बहुत जल्दी इसमें आपका डिपॉजिट होता है। और अगर आपको मैंने जितना भी दिखाया है, मैं और पहले भी ये वीडियोस बना चुका हूं, इस वजह से दोबारा बना रहा हूं, मैंने जितना भी आपको अभी ट्रांजैक्शन दिखाई हैं ये परफेक्ट मनी से होती हैं, ठीक है। विद इन 15 मिनट आपका विड्रॉल यहां से आ जाता है, ठीक है। एक्सीनेंस का जरा इंस्टेंट है, इनका 15-20 मिनट में, बल्कि इससे भी ज्यादा, मतलब ज्यादा नहीं बल्कि इससे कम टाइम में अब आ जाता है। पहले शुरू शुरू में आप दो दो घंटे भी लगते थे, क्योंकि मैंने आपको बताया कि मैं तकरीबन 5 साल से इसके साथ हूँ, ठीक है। तो बताने का मकसद ये है कि अब आपने करना क्या है, अगर तो आपने ज्वाइन इसको करना ही है तो आपने बैंकिंग चैनल से डिपॉजिट या विड्रॉल नहीं करना। उसमें कहीं ना कहीं आपकी कंट्री से भी इश्यू हो सकता है, आप ब्रोकर की तरफ से भी इश्यू हो सकता है, ठीक है। लोकल्स बैंक होते हैं, ये इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन नहीं कर पाते, उसमें आपको और इनको प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है। अब जो लोग यहां से पहले से फंसे हुए हैं, यानी कि बैंकिंग ट्रांजेक्शन उन्होंने की हुई हैं, ठीक है, उनके लिए मैं एक मशवरा दूंगा, आप उनसे बात करें लाइव चैट के ऊपर कि भाई साहब ये हमारा, आप इसको चेंज कर दें परफेक्ट मनी में, स्क्रील में या किसी भी जो आप इजीली कर सकते हैं, ठीक है। इजीली उनका डॉलर्स जो है वो सेल हो जाते हैं, बाइनांस में सेल कर लें या किसी एक्सचेंजर को सेल कर लें, परफेक्ट मनी के या स्क्रील के या किसी के भी, ठीक है। तो अब आ, आपने करना ये है, उनसे बात करनी है कि हमारा ये आ, आप विड्रॉल नहीं दे पा रहे, हमें नेक्स्ट नेक्स्ट अपडेट के लिए कहते रहते हैं, लेकिन आपने उनको कहना है कि हमारा चेंज करें। अगर वो चेंज नहीं करते तो आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें, ठीक है। आ, मैं बिल्कुल ट्राई करूंगा। जो मेरे अंडर कुछ लोग थे जिन्होंने बैंकिंग मतलब कि बैंकिंग में किया होता, तकरीबन एक महीने पहले की बात बता रहा हूँ, उनका ये यानी कि मैंने ट्रांसफर करवाया, यानी कि वो बैंक से विड्रॉल करते थे, किसी ने स्क्रिल या परफेक्ट मनी का बनाया उनका, फिर मैंने उनका अकाउंट नंबर दिया उनको, फिर बताया उनको, सारा कुछ किया तो वो हो गया था। लेकिन अगर आप आ, हमारी टीम में भी ज्वाइन हो जाएंगे इस, इस तरह से, और अगर आपको कोई इस तरह से प्रॉब्लम है बैंकिंग चैनल के हवाले से, यानी कि बैंक से आपका विड्रॉल नहीं आ रहा या डिपॉजिट नहीं हो रहा, तो वो मैं आपका चेंज करवा सकता हूँ, ठीक है। तो वो आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। और नेक्स्ट लोगों के लिए मैंने पहले आपको कहा है कि आप क्या करें, आप ये करें कि आपने बिल्कुल भी जो न्यू है वो ओक्टा को मत ज्वाइन करें, ठीक है। मैं मैं यही मशवरा दूंगा, क्योंकि अब डिपॉजिट विड्रॉल में कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर आप ये ई वॉलेट से करते हैं ना कि बैंक से, फिर कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो आ, लेकिन अगर आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो मैंने आपको बता दिया आपने किस तरह करना है ज्वाइन, ठीक है। तो बस यही आपको अपडेट देनी थी, ठीक है। और मैंने आपको अपना भी बता दिया कि मैं दोनों को क्यों यूज करता हूं, क्योंकि मैं डिवाइड रखकर अपनी इन्वेस्टमेंट को चलना चाहता हूं, ना कि एक ही ब्रोकर के साथ पूरी की पूरी इन्वेस्टमेंट कर लूं, ठीक है। तो बस यही थी आज की अपडेट। दो तीन चीजें आपको क्लियर मैंने बताई कि बैंकिंग के थ्रू आप मत करें, यहां पर एक एक ये बता दिया, एक दूसरा आपको मैंने ये बताया कि आप M T four, M T four five की सर्विस यहाँ पर नहीं मिलेगी। ऐप में, ऐप में इनकी इशू है थोड़ा बहुत, जब ओपन करते हैं तो काफी देर ले जाती है, मार्केट कहीं से कहीं पहुंच जाती है, फिर इनकी ऐप ओपन होती है, हर बार नहीं, कभी कभी इस तरह से होता है, ठीक है। तो बस यही है, अगर किसी तरह से भी आपको इशू आ रहा है तो आप मुझे व्हाट्सएप पर राब्ता कर सकते हैं।